मुझे को हर साल तलब परवा मुझे को हर साल वो शेहर दिखा मुझे को हर साल वो शेहर दिखा मुझे को हर साल करूँ मैं तवाफِ हरम बेजा है जन्नत से तुझे को मुझे को खुदा ने जुमागे तुझे को खुद मुस्ताफा ने बेजा है जन्नत से तुझे को तो खुदा ने चुमागे तुझे को खुदर मुस्तफान है हजर अस्वद तेरा मुकदर अध्य मुकद तेरा मुकदर अद्य मुकदर और अध्यु अजिम अश्योंराओ पुदर उस्मोला के नाम से इबत्दा apology रुझे कोई इंत्या ही नहीं है मुझे जन्नत से उतारा गया मेरी रोशनी को चुपाया गया करोरों फर्जन्दान इसलाम की अकिदतों का मैं बना महबर रब जल जलाल की निशानी करार पाया सरकार दौलम ने मुझे अन्मोल बनाया मैं हूँ जमाने का दुलारा पत्थर जन्नत का निराला पत्थर मैं हूँ हजरियस्वत नाजरीने कराम हजरियस्वत की हकिकत नाम से منصوب अन्जमल प्रोग्राम में हम आपका दिल की अतागहराईों से खेर मगदम करते हैं और इस एहम मौजू पर इस एहम टॉपिक पर हमारे साथ गुफटगू के लिए कुरान और हदीस की रोशनी में बात करने के लिए दुनिया इसलाम के कजीम शख्सियत मुबलग इसलाम एहल सुन्त वाल जमाद के जाबाज सिपाही खज़त अल्लामा सेद मुझफर हुसेन शेह गादर इदामद बरकातुमार यह हमारे साथ तश्रीफ रखते हैं यह हमारे लिए और आपके लिए खुशनसीवी खुश बग्त की बात है खज़त गुबला असलाम अलेकुम वालेकुम सलाम मिसाच कैसा है जी अल्हम्द लिल्ला हज़त गुबला अमुमन ये इस चैनल के साथ आपका दूसरा प्रोगाम है सबसे पहले तो चैनल की जानेब से आपका बहुत बहुत शुक्री है मश्तसरां वक्त के लिए जो मौशिस आते हैं हमें पता है आपकी मसरूफियात होती है मगर फिर भी आपने थोड़ा वक्त निकाला हमारे लिए बस अल्ह तबारक वाताली से शर्फ गुबलत इताफ़ा मैं भी बहुत मश्कूर हूँ आपका के आपके चैनल का बहुत मश्कूर हूँ कि आप हदरात ने शफकत फरमाई आमें और इबलाग और तबलीग के सलसले में आपने मेरा इनतेखाब किया मैं दौागो हूँ आपके चैनल के लिए और आपके आमें आमें हदर इबलाग आज हमारा मौजू है हजर अस्वत की हाकिकत और जह का मालूम है कि आजकल हज का मौसम भी है हज का सलसला शgan शूरू हो गया है यदिशन दौराने प्रोग्राम हम यह देखने की कोश़ करेंगे हजर अस्वत का मरतबा की अजमत क्या है हजर अस्वत पत्थर ब्लाक स्टोर काला पत्थर गर एक पत्थर की इतनी एहमियत इतनी अजमत इतना इतना बरा मरतबा हज़रत क्यों बिसमिल्लाहिर रह्मानुर्षिम रबिश रह्मी सद्री वैसिर ली अम्री वहलु लुगदतं मिल्लिसानी यफकहू कॉली बहुत खुबसूरा सवाल आपका था कि जिन से पत्थर होने के हवाले से उसके एकराम और इनाम इतना क्यों है तो सबसे पहले तो हम पुरान मजीद फुर्कान हमीद की तरफ अगर थोड़ी तवज्यो करें तो अल्लह रब रालमीन जल्लह वाला ने पुरान मजीद में रिशाओ फरमाए हमने लोगों की हिदायत के लिए जो इस जमीन पर सबसे पहला घर बनाया है बिबक्का ता वो मक्का मकर्मा में है सबसे पहला ये घर लोगों के लिए बनाया गया है और ये पूरा बरकत वाला है मुबारकं ये पूरा बरकतवाला है वहुददलि आलमीन और तमाम आलमीन के लिए ये हधायद का जरिएँ पिर अल्लारबूलाबी प्रमता है फिही इस घर के अंदर आयातु बDERी नातु हमारी रोशन निशानिया रायातु बेली नातु हमारी रोशन निशानिया है उन रोशन निशानियों में से एक है मकाम अबराही हदरत अबराहीम अलेशसलाम के खड़े होने की जगा अब यहां पर देखें दो चीजों का अल्लाह रभ अलेमी ने जिकर किया एक तो यह फरमाया कि यह घर पूरा बरकत वाला है अब देखें यहां पर आप थोड़े सी तबज्ज़ करें तो यहां पर मुबारक काओं वह दर लिलालमे यह यह बरकत वाला भी है और इससे हिदायत और गाइडन्स भी मिलती है तो जो गाइडन्स और हिदायत मिली वो अलग है तो जहां से गाइडन्स और हिदायत मिल रही है वो खुद अपने हाल में बरकत वाला हो गया यानि वहां से पुरान मिला दीन मिला लेकिन वो खुद घर उसका पत्थर उसका गिलाफ उसका सहम अल्लहाभ लालमी ने कहा यह बरकत वाला है मुबारक को अलग जिकर किया हिदायत को अलग जिकर किया यानि क्या मतलब यानि जो हिदायत दी जा रही है वो भी मुबारक ही है लेकिन इससे मुराद यह नहीं कि काब़ से सिर्व अगर दीन मिला है तो वो हिदायत है इस घर को भी हमने बरकत वाला बना जा जाना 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 अपनी मस्दित में आपको अल्लह का कुर्ब, अल्लह के करीब आपके घर के मुकाबले में जदा होंगे। तो बैत-ulammers जो बरकत वाला इसमेराए मरा है, यह हैश्या है आप जो वहां पर जायंगे, तो फिर आपके जाएंगे। سواب भी जादा हो जाएगा एक बात पिर फरमा फी आयातु मेयनातु इसके अंदर हमने रोशन निशानिया रख्かった और उन निशानियों से मकाम उ अबराहीम मकाम उबराहीम को अलग जिक्र किया खास करके लेकिन यहाँ पर यह बहु फरमा आया तुम बैयना, इसमें कई निशानिया हैं, उन निशानियों से एक निशानी हजर अस्वद है, और ये मकाम इबराहीम है, अब जरा इसको मैं मुख्तसर नियर्ज करूँ, यहां दो पत्थरों का जिकर हो रहा है, एक तो मकाम इबराहीम वो भी पत्थर है, जी जी यकिने भी बाई से बरकत है, और आप देखिए कि हजर अस्वद, वो भी बाई से बरकत है, आप इस सवाल के तरफ हम आ जाते हैं, कि पत्थर को अल्ला ने इतनी इज़त कैसे दी, तो देखिए, यह अल्ला अलमीन जल्ला वाला का शर्फ और मकाम है, कि अल्ला जिसे चाहे अपनी मर्जी से अपनी जात की निशानी बना ले, अपने शायर में से बना ले, अपनी निशानियों में से बना ले, अपनी अलामात में से बना ले, अब आप देखिए किसी चीज़ को जाहिरन देखकर हम कोई फैसला नी कर सकते हैं, हम यह देखेंगे कि उसकी निजबत अल्ला क मुतियन कर ले थी अपनी अबादत के लिए रखे ले थी जिन् Expect를 को खुडवा बना ले थी लेकिन आब आप देखिये कि जिसको अपनी मर्जी से अबादत का ज़रीया बनाया वो चीजसे का़ील यालान्त होगी लेकिन जिस चीज को اللہ رب العالمین ने अपनी मर्जी से इंतिखाब का जरिया बनाया वो पत्थर फिर उन पत्थरों की तरा ना रहा जिसको तराश खराश कर अगर कोई बंदा सजदा करता है वो भी पत्थर है हजर असुदी पत्थर है लेकिन दोनों के पत्थरों में फरक किया है अब एक पत्थर जो अल्ला के खिलाव इस्तेमाल हो वो भी पत्थर है उसकी कोई हैसियत नहीं लोग अगर उसको पूझे और एक वो पत्थर है कि जिसको अल्ला से निजवत हो गई है तो अब वो पत्थर जन्नत में ले जाने का जरिया बन गया है हजर असुट की बात हो रही है जर इसका पसमनजर मुख्तसरन बताएंगे हजर असुट कहां से आया और किस तरह ये निस्ब हुआ आपकाव शरिफ में देखे हजर असुट जो अतारा गया है ये आसमान से अतारा गया आहदी शरیफ में आता है जब इसको उतारा गया तो ये इन्तिहाई नूर वाला था सुफेद दूज से ज़ादा ये सुफेद था और इसकी रोशनी ऐसी थी कि जब इसको उतारा गया तो जहां तक इसकी रोशनी गई, इसकी लाइड गई तो वहां तक का इलाका हुदूद हरम उकरा पाया तारीख मक्का की तमाम किताबों के अंदर ये मौजूद है जब आप ये आप देखिए जब खाना काबा जाते है तो आप मक्का शरीत में इंटर होने के साथ एक बाकाइदा एक बॉर्डर आ जाता है उसको हदूद हरम के अंदर किसी भी पत्ते को तोड़ना किसी के साथ जगड़ा करना किसी के साथ लड़ाई करना उस जगा की रौनों को खराब करना ये हराम है हदूद हरम से मुरा ये पूरा खिता हरुमत वाला है यहां पर एक लॉजिक भी के खाना काबा तो यहां मौजूद है लेकि ये चार-पांच किलोमेटर का सराउण्टिंग का इलाका उसको हर्म क्यों करार दिया गया है तो इसकी लाजिक यह थी कि जब खाना काबा में हजर-इसवत को लाया गया तो इसकी रोशनी जब जिबरीड ले लेका रहा है तो इसकी लाका जो है वो हजर अस्वत करार पाया और उसको खाना काबा के अंदर यहां पर नस्ब किया गया माशाला, हज़र खिबला कहा जाता है कि जब इस पथर को जन्नत से उतारा गया जिसके आप बता रहे हैं कि उसकी रोशनी जो है, उसकी रोशनी को चुपाया गया है कि अगर अगर उसकी रोशनी को चुपाया नहीं जाता, अल्ला जीचोपाता तो मशरिक से मखरी तर उसकी रोशनी पहलğा जाता है और यगिना मैं समझता हूँ कि इनसान जो है, उसकी रोशनी को नहीद सकता था तो अब पता ये चला कि हमें मुसा अलिए सलम का वो किसा याद आता है जब वो अल्ला की को देखना चाहते थे इस पर ज़र रोशी ने दो जी बिल्कुल देखिए कि अल्ला रबुलालमीन जल्ला वाला को इस दुनिया में अपनी सर की आँखों से देखना यह मुमकिन नहीं नbी पाक स्लूलाल स्ळलाली के यह खास्सा है आपने शिब मेराज अल्ला रबुलालमीन को देखा मैं एक जुमला कहना चाहता हूँ कोई कहे के आपने तो खुद कहा कि अल्ला रबुलालमीन को देखा नहीं जा सकता तो हम ये कहते हैं कि हुजूर ने अल्ह रब अलमीन को इस दुनिया में नहीं देखा क्योंकि दुनिया तो सिद्रा पर खत्म होगी था और उसके आगे आखिरत का मरहला शुरू हो गया था तो आखिरत में तो हर बंदा अल्ह को देखेगा तो अलुजश रब अलमीन पहले ही हुजूर को आखिरत में बुला कर अपना दीजार को इसे जन्त दुनिया में नी आखिरत में दोजख दुनिया में नी आखिरत में तो य्य전ट में तो जिझिजिए पतम गए था, अगर देखना मुम्किन किसी सूरत मना होता तो अंबिया एकराम अबस और बेकार सवाल नहीं करते हैं और अगर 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 देखना कि आप मुझे, कोई मुझे नहीं देख सकता फरमा, तू मुझे नहीं देख सकता आप आप देखिये कि अपने आप को देखाना चाहा तो पता चला कि अपने आपको देखा जा सकता है कि नहीं सवाल कर रहे हैं और अपने आप देख्ये लीक 알ा यह जुरूर कहा कि आँखे उसको घेर नहीं सकती वो बहुकर तो घेर लेता कि आस्मान को देखे, तो कि मैंने आस्मान को देखा, तो मैंने आदा तो यहां निकल गया, आदा यहां निकल गया, आप जब आस्मान को देखते हैं, तो आप उसको मुकमल घेरते नहीं, कि कहां से वो शुरू हुआ, कहां खतम हुआ, आप जब आस्मान को देखते हैं, तो म ये जो आप हजर अस्वत के साथ इसको मुनसली कर रहे हैं तो ये भी अल्ला रभू आलमीन जल्ला वाला की तजन्लियात का मजहर बना। सुभानला। जिससरा आपने शाथ फर्माएं बिल्कू हदीश शरीफ में आता है कि अगर अल्ला रभू आलमीन इसकी रोशिणी को पोशीदा ना करता तो मुश्रिक और मगरिब इससे रोशन हो जाता है तो बिल्ला रभू आलमीन जल्ला वाला ने उसक है एसकी क्या लौजिक है कि मैं और आप जब किसी से महबबत करते हैं तो हम उसको अपस्प मिन जाहर ना चाते है उससे मिलना चाते हैं तो अब اللہ رب العالمين को इस तरीक चर्शिस दुनिया में देखा निजा सकता और वो जिसम से पाके उससे मिला निजा सकता लेकिन अपनी तोहीद अपनी महबत की प्यास को कैसे बुजाया जाए तो اللہ رب العالمین ने terror म 미हबूब जिसने उसको चूम लिया उसने मेरे हाथ को चूम लिया सुभानला हज़र गिबला यकिनन हजर असवत जब हाजी हज़ पे जाता है या उम्रा करता है तवाफ करते वक्त आगाज भी इसी से एक्तिताम भी इसी से अब मेरा सवाल ये है कि इतनी कड़ूरों लोग करवों लोग जब जाते है तो क्या हजर अस्वत बरोज हश्र गवाही देगा इन लोगों के लिए बहुत ख़ूरा सवाल है आपका बिल्कुल तवाफ जो है वो उम्रा करने बाला हो या हज़ करने बाला हो जब वो बाकाइदा बैतुल्ला का तवाफ करता है तो चक्कर तो वो साथ लगाता है लेकिं इस्तिलाम और बोसा वो आठ लेता है अब आप देखिए कि दो तरीके हैं नभी पाक स्वाल जब हज़तुल विदा के अंदर तश्रीफ ले गए तो चक्कर अब बाकाइदा हजर असुट पर अपने मुबारक होंट को रखा हजर असुट की उससे बड़ी फजीलती यह है कि सरकार दौालम स्वाल जब के मुबारक होंट जो है वो उस पत्थर के ओपर आए और सरकार असुट के वहाँ पर आशू भी बहे तो उस पत्थर के ओपर असुट के आशू भी आए है और सरकार के लबे मुबारक भी लगे है सहाबाए कराम इस मौके को जाया नहीं करते थे अब आप देखे हुज़ूर से दोनों साबित है एक ये भी साबित है कि सरकार असुट ने बोसा भी लिया और जब हुज़ूर ने उंतनी पर तवाफ किया था तो आपके हाथ में जिस टिक आपका असा मुबारक था आपने हजर असुट की बिल्कुल सीध में उसको किया और बिल्कुल उसके सामने लाकर हुज़ूर ने अस अस्वे को चुआँ इसको कहतें इस्तिलाँ तो बरायरास तकबील है बरायरास चूमना है यह भी है और दूर से अपने हातों का इशारा करना या आपके हाथ में स्टिक है तो उसका इशारा करके उसकी सीध में लेकर आना तो यह इस्तिलाँ है حضرت عبداللہ ابن عمر حضرت سکار فاروق عاظم رضی اللہ تعالی ان کے بارے میں سیاستہ کے اندر آتا ہے کہ وہ حجر اسود کو چومنے میں اس قدر خوگر اس قدر جلدی اور اس قدر بیچینی دکھاتے تھے یہاں تک کہ ایک دفعہ بہت بڑا رش تھا لیکن پھر بھی آپ اس میں گئے اور آپ نے فرما کہ اس جگہ کو کیسے نہیں چومیں جس جگہ کو رسول اللہ نے چوما یہاں تک کہ بھیڑ کے اندر کسی کا ہاتھ ان کی ناک پر لگ دیا ان کی نکسیر پھڑ گئی یعنی خون ان کے کپڑے پر آیا لیکن پھر بھی انہیں حجر اسود کو نہیں چوما یعنی حضور کے آثار سے رغبت اتنی ہے کہ جس چیز کو حضور سے نسبت ہو جائے چاہے وہ پتھر کیوں نہ ہو اس کو چوما جاتا ہے اب آپ دیکھئے یہ جو آپ کا سوال ہے تو حضرت فاروق عاظم رضی اللہ تعالی نے جب حجر اسود کو چوما تھا تو چومتے وقت آپ نے یہ جملہ کہا تھا کہ اے حجر اسود کہ تجھے رسول اللہ نے چوما تمام محدثین نے یہاں پر لکھا ہے کہ فاروق عاظم کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ تُو نہ کوئی نفع دے سکتا نقصان دیتا ہے یعنی استقلالا ذاتی طور پر اللہ نے تجھے نفع نقصان کا مالک نہیں بنایا لیکن تجھے نفع نقصان کا ذریعہ ضرور بنا دیتا ہے کیا بات ہے اب آپ دیکھیں پیاس کون بجاتا ہے جب ہم پیاسے ہو جاتے ہیں تو پانی دی کر پیاس کون بجاتا ہے اللہ ہماری پیاس کون بجاتا ہے اللہ لیکن پانی اس کی اس تاثیر کا سبب بن جاتا ہے تو ہم جب پانی پیتے ہیں تو ہم پانی کو کہتے ہیں پانی تجھے میں کوئی نفع نہیں لیکن تجھے اللہ نے نفع کا ذریعہ بنا دی تو اصل تو نفع اللہ کی ذات عطا فرماتی ہے لیکن وہ ڈیلیور کہاں سے ہوگا اس کا قوز کیا ہو اس کا سبب کیا ہوگا تو جس طرح نفع کا سبب دوائی ہے میڈیسن یا اللہ کی طرف سے شفا شفا کون دے رہا ہے اللہ لیکن دوائی کیا ہے کاؤز بھوک کون ختم کر رہا ہے اللہ فوڈ کیا ہے کاؤز بارش کون دے رہا ہے اللہ کلاوڈ کیا ہے کاؤز اسی طرح آپ دیکھیں کہ پیاس کون ختم کر رہا ہے اللہ پانی کیا ہے سبب اسی طرح جو ہے کہ وہ بخش رہا ہے اللہ انعام اللہ دے رہا ہے اور نفع اللہ دے رہا ہے اس کا کاؤز جو ہے कि हदरते अलील मुर्तजा रदियल्लाहु ताला ने हदरते फारुक आजम के कंदे परहात रखा फरमाया अमर ये बात सुनो मैंने हुदूर से खुद सुना है कि कियामत के दिन ये पत्थर इसके दो आखें होगी इसके दो होट होगी जिस जिसने इसको चुमा होगा जिस जिसने इसका एस्तेलाम किया ये खियामत के दिन अंस सब की गवाई अल्ला की बारगाह में देगा या psych inhib्र ये बारगाह में उनकी श सफावत करेगा तो मैं आप से पूचना चाहता हूँ मुझे बताईए कि जिस पत्थर के साथ सिर्फ हमारा नभी पाक के निसमत से तालुक है वो नभी प्त्थर क्यामत के दिन हमारी शफात का ज़रीया बनेगा तो जिस नभी के निसमत से उसको ये मकाम मिला है वो रसुल करीम सु el-laasta की शफात अल्हा के वारगा में कितनी आम है सुभान अल्ला, सुभाना, हज़र गिवला, सवलात तो ये कि बात दिगरे जहन में आ रहे हैं, मगर मुकैद हैं वक्त को लेकर, बहर कैफ बोसा देने पर आते हैं, तो यहां से एक बात जो जहन में आ रही है भी, नबी करीम ने पत्थर को बोसा दिया, अगर इस नुक्ते क कोई निक पैदा होता है? पत्थर से जादा अजमत तो उलमा की है पत्थर से जादा अजमत तो सालिहीन की है यकीन तो फरमा इस मज़े से ये निजबत वहाँ से इसलिए आप हदीस पाक के अंदर आते हैं तो आपको ये चीजें कसरत के साथ मिलती है के सहबा एकराम रिद्वान और अजमाईन पाउं को भी चुमा गजबा हुनैन के अंदर अगर आप देखें तो सरकार अजमत तो से चचा हारिस के बेटे जनाब सुफियान बिन हारिस ने जब अपना इमान जाहिर किया तो उसके बाद उन्हों ने फुझा जो जन्नती को देखना चाता है वो उसको देख ले इमाम अटिट्यूट और नेग जो है कि वो चीज़ों को जिकर किया उसमें से एक जिकर किया है कि तकबील यद वर्रिजि यानि हाथ और पाउं को चुमना उसके तहता आपने एक हदिस नकल किया है कि हदरती अली मुर्तजा रदिया लाह ताला अन्हों जब अपने चचचा ये म आदाब ये किताब अलकराहियत के जरा आपको ये मसले जगा जगा पर मिलेगा कि अलमा और सालिहीं यहां तक के वक्त का अगर कोई सुल्तान हो इसलामी सरहत का अगर कोई सुल्तान हो और इमाम हो सरबरा हो तो उसके पाउं चुमना उसके हाथ चुमना ये भी सुनत है और ये भी बिल्कुल जाइस है, सहभा एकराम हुजूर अलिए शुम्ते थे और यही दलील इसकी ये करार पाती है, तो यहाज़ा ये बिनात या गेर शरी नहीं इन दलाइल के तरफ गोई है ये ना खतम होने बाले दलाइल, हमारा प्रेग्राम खतम हो सकता है, लकि इतने दलाइल इस पर मौजूद है THAT दस बॉसी, ये अदूसीय ये ताजीम का तरीका है, ये अदूसी है, दरशल मैंने आपके हाथ को नहीं चूमा, मैंने ये अल्लाइकि ताजीम किया क्या बात है। की निजबत है। तो दरसल ये उनका रिस्पेक्ट नहीं है ये लाह का और उसके हबीब का रिस्पेक्ट क्या बात है। हुदा ने चुमागे तुझे को खुद मुस्तफान है। आई हजर अस्वत तेरा मुखेबर्घ तेरा मुखेबर्घ रहा है। नाजरीन कराम हम आपको बताते हैं कि इस वक्त आप अंजमर प्रोग्राम देख रहे हैं और आज हमारा मौजू है हजर-इस्वड खुश्किस्मत की बात है कि आज हमारे साथ तश्रीफ रखते हैं हजर-इस्वड लामा सेद मुजफ़र हुसेन शाह कादर इदामत बरकातुमालिया आईए हम अपने गुफटगों को जाए रखते हैं हजर-खिबला बोसे की बात हो गई अब आईए निस्बत की तरफ पत्थर की निस्बत नभी करीम अबिकरीम की मुबारक हौट से जब होई तो उसका मरतबह उसका रुदबा इतना होगी तो अब जिस शएष्य से भी नभी करीम की निस्बत हो जाती है वो शएष्य अन्मूल हो जाती है जमीन हो, कपड़ा हो कुछ भी हो उनका मुही मुबारक हो इस पर क्या करने है देखिए जनाब रिसालत इमाँ में बहुत आला है मुखारी शरीप किताब अन्बिया से एक रिवायत प्रेश करता हूँ घजवा तबूग से जब हुजूर अलिए स्वाथ अलिए लोटे थे सकार अलिए स्वाथ तश्रीफ लाए तो हुजूर ने एक साहभी से पूचा कि ये जो रोटियों के लिए जो तुमने आटा गुंदा है इसका पानी तुमने कहां से लिया तो सामने एक वैल था यानि कुवा था पुणने का हुजूर हमने यहां से लिया इसको पसंद नहीं करते लेकि जब हुजूर ने पूचा कि तुमने इस आटे को बुंदने के लिए पानी स्कूए से लिया है तो ये सारा आटा उठा के फैंक दो अब हजारो आदमी का आटा उठा कर उंटों के आगे फैका गया अब आप देखिए गोर करें हुजूर तो चावल का एक दाना गिर जाए गवारा नहीं करते रूटी का एक टुकड़ा गिर जाए गवारा नहीं करते आज जनाब देखिए कई सो आदमीों का गूंदा हुआ आटा फिकवा दिया गया क्यों का तुम ने इस कुए से क्यों पानी लिया अच्छा तो या रसुला क्या करें फर्मा और आटा है यहां है फर्मा लाए गया फर्मा हुजूर अब कहां से पानी ले फर्मा मैं तुम्हें बताता हूँ उसी कुए से आगे नाजलीन गोर करें जनाब उसी कुए से आगे एक और कुए था हुजूर ने फर्मा यहां से पानी लो और आटा गुंदो अब दोनों कुए में पानी तो था दोनों पानी बजाहिर पाक थे लेकि इसका इससे लिया हुआ पानी फिकवा दिया आटा फिकवा दिया और उससे लेकर गुंदवाया जा रहा है उसके लॉजिक पूची गई, हिक्वत पूची गई या रसुला क्यों? फर्माया है, इस कुछे से कुफार पीचे थे इसलिए उनकी निजबत हुई तो फिकवा दिये गा उससे अल्ला की उंटनी, नाकतुला पीती थी नाकतुला उटनी है, कैमल है, शी कैमल है अब जानवर हो और निबी का, निबी का जानवर जिस पानी से गोए कि पी है, झनाब रसूलHigh aquidd, उस पानी को लेकर आटा गुदवाए तो मुझे बताए, निबी के जानवर का मुँ जिस पानी में लग जाए, उस पानी से हजर अस्वद, हदीस मुबारिका के मताबिक, हजर अस्वद सुफेद पत्थर था, बिल्कुल दूद की तरह, मगर आउलाद आदम के गुनाहों से ये सिया हो गया, ये काला हो गया, अब हम अपनी अपनी जाती जिन्दगी पर जब नजर डालते हैं, सफेद पत्थर, जो दूद की तरह बिल्कुल सफेद था, वो गुनाहों से काला हो गया, तो जब हम अपने दिनों की तरह देखते हैं, इसका लिंक किस तरह हो सकते हैं, बहुत खुब्सूरत, अपने निक्ता यहां से निकाला, कि वो अनवार तजलियात वाला पत्थर, जिस की रोशनी शर्थ से मगरिब पर फैल जाती है, लेकि इनसान का गुनाह इतना सक्त है, और इतनी सक्त चीज़ है, जिसने उस पत्थर को काला कर देए, तो अब आप देखें, जब गुनाह उस नुरानी पत्थर को काला कर देता है, तो गुनाह की कस्रत हमारे दिलों का क्या अला से मौफिन ना माँगे, अला से इस्तिखफार ना करे, तो वो उसकी सुस्ती, उसकी काहली और इसको परवाण ना करने की वज़े से, एग्नॉरिंस के गिसकी आदत है, उसकी वो बलेक दाग बढ़ता चला जाता है, अचा काला दाग बढ़ने का क्या माना है, उसके द वो नमास को भूल जाता है, वो अपनी ड्यूटी को भूल जाता है, बलकि वो कहता है, यह क्या तुम बते कर रहे हैं, सब चीज़ तो यहीं पर रहेगी, मैं अब कैसे मर जाओँगा, मेरे मकान कैसे खतम हो जाएंगे, मेरे तुटिने बाडिगार्ड है, मेरी तो इतनी गाड़िया है मेरे इतना बैप बैलनस है अब ये जो दूरी आ रही है न खिबला ये दिल के अंदर जो दूरी आ रही है उसकी वजाई ये है तो गुनाह ला रहा है इसका तरीका ये है कि जो बन्दा लगारी के साथ बैठे तो क्या अल्ह वहां नहीं सुन रहा था तो जवाब आया और अल्ह सुन हर जगा से रहा था लेकिन राजी हर जगा से नहीं होगा था था हमें चाहिए कि फिर ऐसी गैदरिंग हम इस्तेमाल करें ऐसे नेक लोगों की सहबत को हमां आये और उनके पास बैटकर हम लासे मौफी म सहे और खुदा ना करे बंदा अगर इस पर ला परवाई करे इसको आहमियत ना दे तो ये आईस्ता आईस्ता ब्लेक डॉट बढ़ता है और ये पूरे दिल को गहर लेता है माज़ला तो आल्ला फरमता खतम अल्ला हुला खुलूली ही वाला समय ही वाला अबसाहि विशाब उसको स्तामने वाली चीज नदर नहीं आती कि आख वाले तेरी जोबन का तमाशा देखे दीदाए कोर को क्या नजर आए क्या देखे तो हजर इस बात से मुझे और आप तमाम नाजलीन को अबरत लेनी चाहिए कि गुना इतनी गलीज और इतनी गंदी चीज़ है कि ये हज हमारी के लग जाना ये एकसिडेंस अमूर हो जाना ये तमाम चीज़े गुनाहों की सजा होती है तो हमें चाहिए कि हम खुद भी तौबा करें और ला से दुआ करें या ला हमारे गुनाहों को माफ फर्मा हमारे माबाप की गुनाहों को माफ फर्मा अम्मत के गुनाहों को माफरमा और हमारी गुनाहों की सजा ना हमें दे ना हमारी बच्चों को दे आमीन थम आमेन हैं हम अपने प्रोग्राम के आखरे तक पहुँच गए हैं आखरी सवाल बिल्यकी जिसके मैंने आखाजे में फिल्में कहा कि आज कल मौसम जो है हज का मौसम है करूरों लोग उस पाक जमीन पर जा रहे हैं इस प्रोग्राम के हवाले से जो नाजरी इस वक्त आपको देख रहे हैं बिल्कुस चुक्के हमारा मौदू हजरी हस्वद है हजरी हस्वद के हवाले से आप हमारे नाजरी जो इस सफर मुबारक के लिए मुन्तखब हुए हैं उनके लिए आप क्या पहाँ हैं सुछानल्ला ये बहुत बड़ी सादत है कि जो हज के लिए मुन्तखब होता है हज से बड़ी अबादत नहीं है इसलिए के हज के अंदर हाजी पे गिला वो जाता है अरफात के मैदाने सकारिद वालम सुछानला ये जिसने हज किया और जुबान से गाली नहीं दी हज किया जुबान से गाली नहीं दी जुबान से बेहयाई के काम नहीं किया अब इसमें देखें कि बहनों को ये हुकम होता है एक औरतों काके वो चहराकुला रखिए वुजय फ़र्माते हैं कि जिसने अाँखों से बेहиाई नहीं की बेश्रमी नहीं की जुबान से किसी को गाली नहीं गी और उस सफर में थक गया परिशानी हुए और किसी से लड़ा नहीं इन तीन चीज़ों की पाबंदी कर लो एक तो किसी से जगड़ा नहीं करना एक आँखों से बेहया ही नहीं करना दो जबान से गीबच चुहली गाली ये नहीं करना खुझ फुर्माते हैं जिसने इन तीन चीज़ों से अपने आपको बचा लिया वो सौ साल का बुड़ा भी क्यों नहीं हो वो हच करके ऐसे हो जाता है जैसे अपनी मा के पेट से पैदा हुआ यहीं पूरा रिजिश्टर खतम लोग पुछते हैं गुना है कभी है कोई गुना रहता ही नहीं उस पर सिर्फ एक गुना होता है अगर वो यह समझे कि खुदा ने मुझे बखशा नहीं यई सारे गुना उसके खतम हो अगर उस ने यह गोर के नगर नहीं मुझे लौने बखशा नहीं तो यह गुना हाजी का रुदबा यह है यह रमजान शरीव से बड़ी अबादत है अरफात के दिन जब हजी हज के मैदान में पहुंचता है तो ये आखरी वक्त होता है ना मगरिब का जिसमें सूरज गुरूब हो रहा होता है इस वक्त अल्लाह रबुलालमीन जल्लावाला अपने शायन शान उसकी रहमत पहले आस्मान को घेरती है और फरिष्टों से पूशती है कि क्यूं आ है ये तो बड़े बड़े बस्तोरों पर रहने वाले थे बड़े बड़े मकानात पर रहने आ अज ये तो ने कपड़े भीगंदे इनके सरों पर मती है ये तो मैले कुचे ले आ हैं वो कहेंगे मुला ये तेरे लिए आए हैं अल्हा फर्माता है कि फिर इनको कहो गवा हो जाओ तुम्हारे गुना अगर समंदर के जाग के बराबर क्यू ना हो तुम्हारे गुना रेत के जर्रों के बराबर क्यू ना हो आज मैंने तुम्हें माफ कर दिया सकाफ फर्माते हैं शेतान दो वक्त में सबसे ज़्यादा जलील होता है शेतान बड़ा धीट है वो जुकता नहीं लेकिन दो वक्त में बड़ा जलील हुआ एक तो बदर के मैदान में जिब अल्ला ने मुठी मर मुसल्मानों को फता अता फर्माई और एक अरफ किया करो इससे तुमारा कारोबार बढ़ेगा क्यों क्योंके रिस्क जो कम होता है वो गुनाहों की वज़े से होता है और हच्च से सारे गुनाह माफ होते है इससे उमर भी बढ़ जाती है और रिस्क भी बढ़ जाता है माशाला, माशाला हज़र गिबला, दिल तो चाहता है कि गुफटगू होती रही होती रही अलहमदोलिला, बस लाध ताला शर्फ खुबले ताफ फरमाएं हज़र गिबला, अंजमन टीम की पूरी टीम की जानिब साब का दिल के अथा गानेरे से बहुत-बहुत чुक्र talkin' थे बस दिल से यही दोआ है कि अपने हबीबिल्स के सद्के में आपके अम्र में बर्कते अटा फरमाएं आपके इल्में बर्कते अटा फरमाएं अलहा आप लोगों की अरखें आपके फूरे चैनल को आमेन, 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 यहां पे ये प्रोग्राम एक्तिदम पजीर हो रहा है बस एक बार फिर उन तमाम हुझाज कराम को के लिए दौा है कि अल्लह तबार कब ताला उन तमाम लोगों के हज को मनजूर मकबूल फरमाए कदम कदम पर उनको आसानिया फरमाए और आला हज़त के शेर से मैं इस प्रोग्राम को खत्म करना चाहूंगा कि हरम की जमी और कदम रख के चलना अरे सर का मौका है ओ जाने वाले आप तमाम लोगों को एक बार फिर हज बहुत-बहुत मुबारक हो द्वा में याद करें अगले मुलाकात तक अनुर को इजाज़त रहे चमन तब भूर किलेंगे रहे जिन्दगी तो इन्शालला फिर मिलेंगे अस्सलाम आलेकुम वरहमतुल्ही वबरकातुम भीजा है जन्नत से तुझ को खुदा ने चुमाए तुझ को खुद मुस्तफा ने है हजर इस्वद तेरा मुद्र को कर्था निट दिटे लोगा हुआड़ के व हुआड़ तट questa एकी कि भी टबखे वह घुरत कि पर फंगा कि अrigार्स6,2 लिट रिजस ट mão प्या है कि गड़ाते स सेल्टीन अजय कोंग भीत समय कोंगब दोल झाल झाल